साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को होने वाला है। वैज्ञानिक, खगोल शास्त्री और अंतरिक्ष में दिलचस्पी लेने वाले लोग इस सूर्य ग्रहण का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हालाँकि 8 अप्रैल को होने वाला सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। ये सूर्य ग्रहण अमेरिका में दिखाई देगा। रिपोर्ट के मुताबिक मैक्सिको से लेकर कनाडा तक ये पूरी तरह से देखा जा सकेगा। साल के पहले सूर्य ग्रहण के दौरान और क्या कुछ खास होगा, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहें मेरे साथ। नमस्ते, मैं हूं सुनैना सिंह और आप देख रहे हैं न्यूज नेशन। साल का पहले सूर्य ग्रहण के दौरान एक ऐसा समय भी आएगा जब चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य को ढक लेगा, जिसकी वजह से सात मिनट पांच सेकंड तक सूरज दिखाई नहीं देगा और इसके बाहरी किनारे रह जाएंगे। इस वजह से आसमान में आग की रिंग जैसी दिखाई देगी। इस दौरान सूरज की रोशनी धरती तक नहीं पहुंच पाएगी। जब ये अद्भुत नजारा आसमान में दिखाई देगा, उस दौरान दिन में रात जैसा माहौल हो जाएगा। साल 2024 का ये पहला सूर्य ग्रहण दरअसल पूर्ण सूर्य ग्रहण है, जो बेहद दुर्लभ होता है। इससे पहले साल 1973 में पूर्ण सूर्य ग्रहण लगा था और उस समय भी सूरज सात मिनट चार सेकंड के करीब दिखाई नहीं दिया था, लेकिन उस दौरान ये ग्रहण अफ्रीकी महाद्वीप पर दिखाई दिया था। दरअसल पूर्ण सूर्य ग्रहण तब लगता है जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच से होकर गुजरता है। इस समय चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट आ जाता है। इस सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में आ जाते हैं। बस यही वो वक्त होता है जब सूरज की रोशनी जमीन पर नहीं पहुंचती है। साल का पहला पूर्ण सूर्य ग्रहण भारतीय समय अनुसार रात नौ बजकर बारह मिनट पर शुरू होगा और देर रात एक बजकर पच्चीस मिनट पर खत्म होगा, जो बेहद ही अद्भुत होगा। वैज्ञानिकों के मुताबिक कई सालों बाद ऐसा सूर्य ग्रहण देखने को मिलता है। इस स्थिति में धरती के एक हिस्से में पूरी तरह से अंधेरा हो जाता है। अमेरिका में 8 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण बेहद दुर्लभ है, क्योंकि अगर इस बार चूके तो अमेरिकी लोगों को अगले सूर्य ग्रहण के लिए 20 साल इंतजार करना पड़ेगा। अमेरिका में अगला पूर्ण सूर्य ग्रहण 23 अगस्त 2044 में लगेगा। साल 2044 का सूर्य ग्रहण देखना इस बार की तुलना में आसान नहीं होगा, क्योंकि ये कुछ ही राज्यों से होकर गुजरेगा। फिर साल 2045 में दूसरा सूर्य ग्रहण आएगा, जो अमेरिका में आसानी से देखा जा सकेगा। वहीं 8 अप्रैल का सूर्य ग्रहण करोड़ों लोगों के ऊपर से गुजरेगा। हालांकि इस सूर्य ग्रहण को धरती के लोगों के लिए खतरनाक नहीं माना जा रहा, लेकिन इसके बावजूद इसको लेकर अमेरिका में कई चेतावनियां जारी की जा रही हैं। लोगों से ईंधन, भोजन और पानी का स्टॉक रखने के लिए कहा जा रहा है। हवाई मार्ग बदले जा रहे हैं। कुछ सड़कों पर यात्रा करने से रोक लगा दी गई है। स्कूलों को बंद करने की भी चेतावनी दी गई है। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और हाँ, चलते चलते एक जरूरी बात, आपको हमारे चैनल पर एक ज्वाइन बटन दिख रहा होगा, जिस पर क्लिक करके आप हमारी पेड मेंबरशिप ले सकते हैं। ज्यादा जानकारी आपको बटन पर क्लिक करके मिल जाएगी। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहें न्यूज नेशन के साथ।